हेलो बच्चों, आज के लेक्चर में हम AOD के कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में क्या कहा गया है, find the slope of the tangent to this curve at the point where t is equal to pi by three. यानी कि जो कर्व की इक्वेशन अपने को गिवन है ना, ये एल्जेब्रिक फॉर्म में ना देके हमारे को पैरामीट्रिक फॉर्म में गिवन है, क्योंकि एक्स और वाई की वैल्यू एक तीसरे वेरिएबल टी की फॉर्म में आपको गिवन है। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होता है आपको पता है, d y by d x. तो d y by d x आप निकाल लो। यहाँ से पहले क्या निकालेंगे, d x by d t. X और वाई दोनों टी की टर्म में है तो बच्चों d x by d t और d y by d t निकाल लो एक बार। ए और साइन क्यूब का डेरिवेटिव जो होगा थ्री साइन स्क्वायर टी और साइन टी का फिर कर दो डेरिवेटिव कोस टी। इसी तरह से आप d y by d t निकाल लो। D y by d t क्या होगा बच्चों, ए और कोस क्यूब का थ्री कोस स्क्वायर टी और फिर कोस का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस के साइन टी। अब आप क्या निकाल लो, d y by d x. D y by d x कैसे निकलेगा, d y by d t को डिवाइड कर दो d x by d t से। तो डिवाइड करेंगे तो आप देख रहे हो ये ए से ए कैंसिल हो जाएगा, थ्री भी कैंसिल हो जाएगा, साथ में क्या बच गया, minus sine t into cos square t divide by cos t into sine square t, ये बच गया। एक पावर कोस की कैंसिल होगी, एक पावर साइन की, कोस बाय साइन यानी कि कोट माइनस कोट टी बच गया। और टी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी गिवन है अपने को, टी की वैल्यू बच्चों पाई बाय थ्री गिवन है। Cot pi by three minus cot pi by three, ये कितना होता है, minus one by root three. तो क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया, minus one by root three. इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, find the equation of tangent. Equation of tangent, देखो बच्चों टेंजेंट भी तो क्या होती है, लाइन ही होती है ना। और किसी भी लाइन की इक्वेशन निकालने के लिए आपको एक तो क्या चाहिए, पासिंग पॉइंट, और एक क्या चाहिए, उसका स्लोप निकाल लेंगे। Y क्या है, कर्व की इक्वेशन है y equal to sine x, और पॉइंट है बच्चों क्या, पाई कोमा जीरो। तो पहले क्या निकालो, d y by d x निकालो। साइन एक्स का derivative cos x at point pi comma zero, यानी कि एक्स की वैल्यू क्या रखो, पाई, कोस पाई कितना होता है, माइनस वन। तो स्लोप तो आ गया टेंजेंट का। टेंजेंट का अगर स्लोप आ गया तो बस अब तो इक्वेशन निकाल दो। Equation of tangent is, formula क्या होता है इक्वेशन का बच्चों, y minus y one equal to m into x minus x one, y minus y one, यानी कि ये पॉइंट वाई कोऑर्डिनेट इसका जीरो है, एम कितना माइनस वन और एक्स माइनस एक्स वन। तो इसको मल्टीप्लाई करो माइनस एक्स प्लस पाई, तो ये एक्स को इधर शिफ्ट करो तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई, पाई। ये टेंजेंट की इक्वेशन है x plus y is equal to pi. अच्छा, इसी क्वेश्चन में आपको ये बता देता हूँ, अगर एग्जाम में पूछी जाती है equation of normal, equation of क्या बच्चों, नॉर्मल, तो नॉर्मल भी तो क्या होती है, एक लाइन ही होती है, फॉर्मूला तो वही रहेगा, बस इसका स्लोप क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, है ना। अगर टेंजेंट का स्लोप माइनस वन है तो नॉर्मल का स्लोप क्या हो जाएगा, इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल यानी कि वन, पॉइंट वही रहेगा, पॉइंट बच्चों वही है पाई कोमा जीरो। तो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल क्या हो जाएगी, y minus y one equal to m into x minus x one. तो ये आपका आंसर आ जाएगा किसका, y minus x is equal to minus pi, या बोलो x minus y is equal to pi. अगर ये पूछा जाता है कि नॉर्मल की इक्वेशन क्या है तो आपका ये आंसर होता, टेंजेंट की इक्वेशन पूछा गया तो ये आंसर हो गया।
इस क्वेश्चन में भी यही कहा गया है कि आपको इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बतानी है एट ए पॉइंट टी, और आपको इक्वेशन दे रखी है एक्स, एक्स की वैल्यू दे रखी है, वाई की वैल्यू। देखो क्वेश्चन सेम है जैसा अभी हमने किया था, बट वहाँ पे एक पॉइंट गिवन था, यहाँ हमें पॉइंट गिवन नहीं है तो कोई बात नहीं। पॉइंट अगर नहीं गिवन है तो टी की फॉर्म में ही इसको यूज कर देंगे, क्योंकि टी की फॉर्म में ही हमारे को देखो आंसर गिवन है ऑप्शंस के अंदर। तो अभी हमने निकाला था, देखो यही क्वेश्चन है क्या, एक बार हम चेक कर लेते हैं। X equal to A sine cube t, x equal to A, ये चेंज है ना, वहाँ साइन क्यूब था यहाँ कोस क्यूब है, तो कोई बात नहीं, हम एक बार दोबारा निकाल लेते हैं d y by d x. तो ये क्या होगा, d y by d t divide by d x by d t, d y by d t निकालेंगे तो क्या आएगा, a into three sine square t और साइन टी का डेरिवेटिव कोस टी, और a into three cos square t और कोस टी का हो जाएगा माइनस साइन टी। इसका I think क्या हो जाएगा, टेंजेंट के अंदर आंसर आ जाएगा बस। ये कैंसिल हो गया, साइन की पावर कट गई, कोस की पावर कट गई, ये क्या आ गया बच्चों, माइनस के टेंजेंट टी और d y by d x. और d y by d x क्या होता है, स्लोप ऑफ टेंजेंट होता है ना, ये आ गया स्लोप ऑफ टेंजेंट। और हमें क्या निकालनी है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालनी है। पॉइंट तो दे ही रखा है, यानी कि पॉइंट, पॉइंट का मतलब क्या होता है बच्चों, एक्स और वाई की वैल्यू दी होती है ऐसे, है ना, और ये गिवन तो है हमारे को, बस एक नए वेरिएबल टी की फॉर्म में गिवन है ये ए साइन क्यूब टी। तो ये आ गया अपना पॉइंट और ये आ गया स्लोप। स्लोप क्या है, माइनस टेंजेंट टी। तो क्या निकाल दो, सिर्फ आप इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल दो। Equation is y minus y one equal to m into x minus x one. ये आंसर आ गया आपका, ठीक है, नो डाउट, बट कैलकुलेशन करके ऑप्शन से मैच करवाना है अपने को, तो ये तो एज it is रखना पड़ेगा अपने को। टेंजेंट को क्या लिख दो बच्चों, साइन बाय कोस लिख दे, साइन बाय कोस लिख देते हैं, और ये क्या आ गया, x minus a cos cube t, cos की मल्टीप्लाई इधर कर दो तो क्या आ जाएगा ये वाई कोस टी और minus a cos t into sine cube t और इक्वल टू ये क्या आएगा आपका माइनस एक्स साइन टी और minus minus plus a sine t into cos cube t. नहीं, यहाँ पहुँच गए, लेकिन ऑप्शंस के अंदर जो भी गिवन है ना अपने को, वो क्या है, या तो बच्चों सीकेंट है और या क्या है कोसिकेंट है। तो इसको चेंज करने की कोशिश करते हैं। देखो वाई, यहाँ पे अगर आप इसको लिखो, एक्स की टर्म इसने अलग कर रखी है और वाई की टर्म अलग कर रखी है, तो हम भी ऐसा कर लेते हैं, वाई की टर्म को इकट्ठा करेंगे तो वाई तो क्या है अपना सिर्फ इसके साथ है, और एक्स की टर्म को इकट्ठा कर लो, इसमें से एक्स सिर्फ अकेला है तो इसको इधर लेके आओ, माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा एक्स साइन टी और इक्वल टू क्या आ गया अपना a sine t into cos cube t, और इसको माइनस को उधर शिफ्ट कर दो, प्लस ए क्या आ जाएगा अपना cos t into sine cube t. इनमें से तो कुछ कॉमन आ नहीं रहा, देखो इनमें से कॉमन ले लो, ए आ जाएगा एक तो कॉमन, एक साइन टी आ जाएगा और एक क्या आ जाएगा बच्चों कोस टी। बस अब क्वेश्चन सोल्व हो गया है ना, A sine t cos t common आ गया, तो बोलो यहाँ से क्या बच गया कोस स्क्वायर, और यहाँ से क्या बच गया साइन स्क्वायर, और cos square plus sine square तो क्या होता है वन, तो अपना इधर आ गया A sine t into cos t. अब आप दिमाग लगा पा रहे हो कि कैसे ऑप्शन से मैच करवाएँ। आप बच्चों दोनों तरफ क्या कर दो, साइन टी कोस टी से डिवाइड कर दो। क्यों? देखो राइट हैंड साइड में सिर्फ क्या बचा हुआ है ए, तो यानी कि सभी टर्म को sine t into cos t से क्या कर दो divide, sine t into cos t से डिवाइड करोगे, इधर भी sine t into cos t से डिवाइड करना पड़ेगा, तो फिर फाइनली क्या बच गया, ये कोस कैंसिल और वाई बाई साइन टी यानी कि वाई कोसिकन टी आ जाएगा, वाई कोसिकन टी, और बच्चों क्या बच गया प्लस एक्स सीकन टी और इक्वल टू क्या बच गया ए। तो देख लो कौन सा ऑप्शन है, ये रहा x secant t plus y cosecant t is equal to A. तो फिर कई बार क्या होता है ऑप्शंस मैच करवाना भी एक कला है, तो बस आपको ये सोचना है कि आंसर्स के अंदर सिर्फ सीकेंट और कोसिकेंट है, तो हमने क्या किया एक्स और वाई को एक तरफ करके और कांस्टेंट टर्म को एक तरफ कर दिया और वहां से कुछ कॉमन वगैरह लेके एडजस्ट करके आंसर आ गया अपना। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, find the equation of the normal. बच्चों नॉर्मल की इक्वेशन निकालनी है, ये कर्व दे रखी है, ये पॉइंट दे रखा है, तो बस ये तो आसान क्वेश्चन बन गया। तो y इक्वल टू कर्व को लिख लो, क्या है ये two x minus x square, पहले तो क्या निकालोगे आप d y by d x, और इस पॉइंट के ऊपर निकाल दिया करो, ठीक है, गिवन पॉइंट के ऊपर d y by d x की वैल्यू निकाल लो, एक्स को क्या पुट कर दो टू, क्या आ गया माइनस टू। बट बच्चों माइनस टू क्या होता है, ये माइनस टू होता है स्लोप ऑफ टेंजेंट, ये टेंजेंट का स्लोप होता है d y by d x, लेकिन हमें तो नॉर्मल की इक्वेशन चाहिए, तो स्लोप भी चाहिएगा नॉर्मल का ही। स्लोप ऑफ नॉर्मल ये क्या हो जाएगा माइनस का प्लस और टू बाई वन का क्या हो जाएगा वन बाई टू, नॉर्मल का स्लोप आ गया, अपने को पासिंग पॉइंट क्वेश्चन में गिवन है, तो बस अब आप तो क्या निकाल लो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकाल दो, equation of normal y minus y one equal to m into x minus x one, इसको सिंप्लीफाई करके आंसर से मैच करवा लो। ये अच्छा क्वेश्चन है, देखो पॉइंट निकालने वाले क्वेश्चन अक्सर पेपर में पूछे जाते हैं। The point on the curve this, कहते हैं इस कर्व के ऊपर एक ऐसा पॉइंट बताओ जहां पे अगर हम नॉर्मल ड्रॉ करें ना तो वो इस लाइन के बच्चों क्या है पैरेलल आए। मैं एक आपको रफ डायग्राम बना के आपको दिखाता हूँ कि इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है। जैसे मान लो ये कोई कर्व है, ये कहता है एक ऐसा पॉइंट बताओ इस कर्व के ऊपर, ये वाला पॉइंट जिसके ऊपर हम नॉर्मल ड्रॉ करें। नॉर्मल का मतलब बच्चों पहले टेंजेंट होगी फिर क्या होगी नॉर्मल, ये क्या होगी नॉर्मल होगी, और ये पी पॉइंट अपने को निकालना है। ये नॉर्मल कैसी होनी चाहिए, इस कोई दूसरी लाइन के बच्चों, इस दूसरी लाइन के इसकी इक्वेशन क्या है x plus three y is equal to four, ये और ये आपस में क्या होनी चाहिए बच्चों पैरेलल होनी चाहिए। यानी कि इस कर्व के किस पी पॉइंट पर हम ये नॉर्मल ड्रॉ करें कि ये वाली नॉर्मल इस ब्लैक वाली लाइन के क्या हो जाए पैरेलल हो जाए। तो आप मेरे को बताओ पैरेलल लाइन जब भी क्वेश्चन में आएगी तो स्लोप दोनों का क्या होगा इक्वल। इसका स्लोप बता सकते हो आप, इसका स्लोप क्या होगा minus coefficient of x upon coefficient of y. अच्छा ये अगर स्लोप इस लाइन का है तो नॉर्मल का स्लोप भी यही होगा क्या, क्यों, क्योंकि नॉर्मल और ये लाइन क्या है आपस में पैरेलल है।
स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या हो गया बच्चों इस क्वेश्चन में अपने को दे रखा है माइनस वन बाई थ्री, और एक स्लोप ऑफ नॉर्मल हम खुद निकाल सकते हैं। फिर दोनों स्लोप को बच्चों हम क्या करेंगे, इक्वेट करेंगे और वहाँ से एक्स या वाई की वैल्यू आ जाएगी। बस अब क्वेश्चन हो जाएगा आसान आपका। कभी भी ये पैरेलल परपेंडिकुलर की कंडीशन की बनो ना, तो वहाँ से आप अपनी नॉर्मल का क्या निकाल लिया करो, स्लोप निकाल लिया करो, ठीक है। क्योंकि इस लाइन का स्लोप गिवन है तो नॉर्मल का स्लोप भी क्या होगा, वही होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों लाइन क्या है, पैरेलल है। तो इसको डिफरेंशिएट करो with respect to x equal to zero, two को मैं लेके कैंसिल कर दो, three x is equal to क्या आ गया अपना, y into d y by d x. बच्चों d y by d x की वैल्यू क्या आ गई, d y by d x equal to three x upon y. But ये तो किसका स्लोप है बताओ, ये तो बच्चों स्लोप है किसका, टेंजेंट का, स्लोप ऑफ टेंजेंट। लेकिन हमें तो क्या चाहिए, स्लोप ऑफ नॉर्मल चाहिए। स्लोप ऑफ नॉर्मल ये कितना होगा फिर, minus y by three x. देखो एक स्लोप ऑफ नॉर्मल हमने निकाल लिया, एक स्लोप ऑफ नॉर्मल क्वेश्चन में गिवन है, इन दोनों से क्या कर दो, इक्वेट करके एक्स और वाई में एक रिलेशन आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया, थ्री से थ्री कट गया, यानी एक्स और वाई क्या आ गए, इक्वल आ गए। यहाँ से तो बच्चों एक्स और वाई क्या आ गए, इक्वल। तो एक इक्वेशन तो ये आ गई। अब दूसरी इक्वेशन, ये पॉइंट जो है वो कर्व के ऊपर तो लाई करता है, है ना, ये पॉइंट क्या है, कर्व के ऊपर लाई करता है। तो अब गिवन इक्वेशन में y की जगह x डालो या x की जगह y डाल के वैल्यू निकाल लो। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपने को इक्वेशन क्या गिवन है, ये इसमें y को क्या लिख दो, x, तो x square बच्चों कितना आ गया अपना फोर, तो x की वैल्यू क्या आ गई बोलो, प्लस माइनस टू। अगर x की वैल्यू प्लस माइनस टू आएगी तो y की वैल्यू भी क्या आएगी, प्लस माइनस टू। क्यों? क्योंकि x और y equal तो है। तो अपना आंसर क्या आ गया, प्लस माइनस टू और प्लस माइनस टू, x और y की वैल्यू आ गई, यानी कि चार पॉइंट ऐसे बन सकते हैं, एक तो टू कोमा टू, एक टू कोमा माइनस टू, एक माइनस टू कोमा टू और एक minus two comma minus two. इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, if tangent line drawn to the curve this is perpendicular to x axis. बच्चों ध्यान से देखो, टेंजेंट परपेंडिकुलर है एक्स एक्सिस के। मैं एक रफ डायग्राम आपको बना के दिखाता हूँ। देखो ये मान लो एक कर्व है और इसके ऊपर आपने टेंजेंट डाल दी ये वाली, और ये रेड वाली टेंजेंट जो है वो एक्स एक्सिस के क्या है, परपेंडिकुलर है। लेकिन हमें ना परपेंडिकुलर वर्ड से मतलब नहीं है, हमें ये मतलब है कि टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल है या वाई एक्सिस के पैरेलल है। अब आप ये बताओ, ये रेड वाली लाइन अगर एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है तो ये वाई एक्सिस के क्या है, पैरेलल है। ये पैरेलल है बच्चों किसके, वाई एक्सिस के। और आप खुद सोचो, जो भी लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल होती है तो उसका स्लोप क्या होता है बच्चों, स्लोप ऑफ टेंजेंट इन्फिनिटी होता है। अगर एक्स एक्सिस के पैरेलल होती तो स्लोप क्या होता है, जीरो, और वाई एक्सिस के पैरेलल है कोई भी लाइन, कोई भी लाइन हो चाहे, उसका स्लोप क्या होता है, not defined होता है। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट हमने लिख दिया, और एक स्लोप ऑफ टेंजेंट हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं। आपको तो क्या निकालना है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालना है ना, ये वाला पॉइंट निकालना है, तो निकालते हैं d y by d x क्या होगा, d y by d t upon d x by.
By D T. तो ये कितना आ गया बच्चों, two a upon two a t, यानी कि वन बाई टी। और इसको क्या पुट करो, इनफाइनाइट। क्यों? क्योंकि d y by d x क्या होता है, स्लोप ऑफ टेंजेंट होता है ना। ये क्या होता है बच्चों, स्लोप ऑफ टेंजेंट। और स्लोप ऑफ टेंजेंट क्वेश्चन में इन्फिनिटी गिवन है, तो बताओ टी की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। टी जीरो होगा तभी तो इस पूरी एक्सप्रेशन की वैल्यू इनफाइनाइट होगी। तो टी जीरो आ गया तो बस क्वेश्चन खत्म, क्योंकि अपने को तो क्या निकालना है, पॉइंट ही तो निकालना है। पॉइंट का मतलब क्या होता है, एक्स और वाई की वैल्यू, और एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में क्या गिवन है, ए टी स्क्वायर, वाई की वैल्यू क्या गिवन है, टू ए टी, और टी को क्या रख दो, जीरो। तो टी को जीरो रखोगे बच्चों, दोनों कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे, जीरो आ जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए आ गया। ये भी ऐसा ही कुछ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में ये कहता है कि टेंजेंट की इक्वेशन बताओ इस कर्व के ऊपर, जहां पे एक ऐसे पॉइंट के ऊपर जहां पे ये वाई एक्सिस को मीट करती है। बच्चों अभी तक आपको टेंजेंट की इक्वेशन निकालनी होती थी किस पॉइंट के ऊपर, जो पॉइंट गिवन होता था, जिस भी पॉइंट के ऊपर आपसे टेंजेंट की इक्वेशन पूछी जाती थी ना, वो पॉइंट आपको गिवन होता था। बट अब की बार ये पॉइंट गिवन नहीं है, लेकिन एक हिंट दे दिया, कहते हैं कि ऐसे पॉइंट पे निकालो जिस पॉइंट के ऊपर ये टेंजेंट बच्चों वाई एक्सिस को मीट करती है। आप मुझे बताओ, कोई भी लाइन अगर वाई एक्सिस को जहां पे भी मीट करेगी, वाई एक्सिस को जहां पे भी मीट करेगी, उस पॉइंट पे जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा, पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा बच्चों वो क्या होगा, जीरो। एक्स कोऑर्डिनेट अगर जीरो होगा तो वाई कोऑर्डिनेट तो मेरे को निकालना आसान है, क्योंकि ये पॉइंट कहाँ पे लाई करेगा, कर्व के ऊपर। और कर्व की इक्वेशन क्या है क्वेश्चन में, b into minus x by a, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या पुट कर दो, जीरो। तो ये y की वैल्यू क्या आ गई, b। तो इसका मतलब जो पॉइंट आपको चाहिए था ना, पॉइंट मेरे को मिल गया क्या, x की वैल्यू जीरो और y की वैल्यू b। किसी भी लाइन की इक्वेशन निकालने के लिए सबसे पहले बच्चों आप कोशिश किया करो कि पॉइंट क्या है जहां पे अपने को टेंजेंट की इक्वेशन निकालनी है। वो पॉइंट आपको मिल गया, क्योंकि ये पॉइंट कहाँ पे है, वाई एक्सिस पे, और वाई एक्सिस पे जितने भी पॉइंट होते हैं उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो, और वाई कोऑर्डिनेट यहाँ से निकाल लो एक्स की वैल्यू जीरो पुट करके। क्यों? क्योंकि ये पॉइंट कर्व के ऊपर ही तो है, कोई कर्व के ऊपर पॉइंट होता है वहीं पे तो टेंजेंट ड्रॉ की जाती है ना। कर्व के ऊपर है तो मतलब कर्व के ऊपर वो पॉइंट है तो सेटिस्फाई भी करेगा उसको। पॉइंट आ गया, अब क्या रह गया, स्लोप। स्लोप मुझे निकालना आता ही है, स्लोप की वैल्यू तो हम निकाल ही लेंगे। D y by d x निकाल दो, ई की power minus x by a, और माइनस एक्स बाई ए का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस वन बाई ए। और अब आप क्या कर दो, वैल्यू पुट कर दो एक्स की। एक्स की वैल्यू क्या है बच्चों, जीरो। एक्स की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो ये क्या आ गया, ई की power zero into minus one by a, यानी कि स्लोप आ गया अपना d y by d x minus b by a. तो स्लोप भी आ गया, पॉइंट भी आ गया, तो इससे क्या निकाल दो आप, टेंजेंट की इक्वेशन निकाल दो। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगी, y minus y one equal to m into x minus x one. A से मल्टीप्लाई कर दो इधर, और माइनस के बी एक्स, तो ये क्या आ गया अपना b x plus a y equal to a b. दोनों तरफ क्या कर दो, ए बी ए बी से डिवाइड कर दो, हर एक टर्म को ए बी से बच्चों क्या कर दो, डिवाइड कर दो। तो ये क्या आ गया, x by a plus y by b is equal to one. Option number कौन सा है देख लो, x by a plus y by b is equal to one, option B आ गया अपना। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the parametric equation of the curve, curve की वही पैरामीट्रिक इक्वेशन अपने को गिवन है, एक्स और वाई की वैल्यू टी की फॉर्म में। Then the angle made by the tangent with x axis. बच्चों एक बात बताओ, टेंजेंट भी तो क्या होती है, एक लाइन होती है ना। मैं आपको रफ डायग्राम बना के दिखाता हूँ, देखो इस क्वेश्चन का, आप समझो इन क्वेश्चंस को क्या कहता है कि एक ये कर्व है, ये क्या है बच्चों, कर्व है, और इस कर्व के ऊपर कोई एक पॉइंट है जहाँ पे हमने क्या ड्रॉ की होगी, टेंजेंट। कर्व को मैं कैसे भी बना लो, ये तो रफ डायग्राम बना के दिखा रहा हूँ आपको, मैं कर्व को ऐसी बना देता हूँ मैं ऐसी। अब इस पॉइंट के ऊपर हमने एक ड्रॉ करी बच्चों टेंजेंट, ये रेड वाली लाइन क्या है, इस कर्व की एक टेंजेंट है, मान लो इस पॉइंट के ऊपर है, ये क्या है, टेंजेंट। अब आपसे ये पूछा गया है कि ये जो टेंजेंट है ना, ये एक्स एक्सिस के साथ बच्चों कितना एंगल बनाती है। तो टेंजेंट भी तो क्या होती है, एक लाइन ही होती है। टेंजेंट भी तो क्या है बच्चों, एक लाइन है, और एक लाइन अगर एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाती है, ये एंगल बच्चों क्या है, थीटा है, तो मेरे को बता दो आप इसका स्लोप क्या होगा फिर, स्लोप टेन थीटा, स्लोप क्या होगा, टेन थीटा होगा ना। टेंजेंट का स्लोप निकालने का फॉर्मूला पता है क्या, टेंजेंट का स्लोप तो बच्चों आपको पता है क्या होता है, d y by d x होता है। तो यानी कि क्वेश्चन में आप टेंजेंट का स्लोप निकाल लोगे पहले और फिर उसको किसके इक्वल रख दो, टेन थीटा के, वहाँ से बच्चों आपकी थीटा की वैल्यू आ जाएगी। तो पहले हम निकालते हैं क्या, d y by d x. D y by d x कैसे निकलेगा, d y by d t upon d x by d t. D y by d t, u into v rule लगाओ, फर्स्ट फंक्शन सेम, सेकंड का डेरिवेटिव करो, फिर फर्स्ट सेकंड का डेरिवेटिव, चलो ऐसे कर देते हैं हम, साइन का कोस और फिर फर्स्ट का डेरिवेटिव साइन टी सेम, यानी कि ये आ गया आपका ई की power t into sine t plus cos t, और डिवाइड में इसका डेरिवेटिव करोगे तो फर्स्ट फंक्शन सेम, कोस का माइनस साइन, और फिर बच्चों फर्स्ट का डेरिवेटिव और कोस सेम, तो यानी कि ये आएगा आपका ई की power t into cos t minus sine t. E की पावर टी आपस में कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर आ गया cos t plus sine t और नीचे आ गया बच्चों cos t minus sine t. और ये तो आपको पता लग गया क्या होता है, कोस प्लस साइन, कोस से डिवाइड कर दो, कोस से अगर आप डिवाइड करोगे तो ऐसा बन गया। और ये किसका फॉर्मूला होता है, tangent pi by four plus theta होता है ना। ये क्या होता है बच्चों, tangent pi by four plus में टी, थीटा की जगह क्या है यहाँ पे टी है।
ये आ गया। तो ये अपना क्या आ गया? D y by d x आ गया। समझ गए आप? D y by d x slope of tangent होता है। और स्लोप ऑफ़ टेंजेंट अगर ये एंगल, अच्छा टी इज इक्वल टू क्या है? पाई बाय फोर, तो टी की value pi by four put कर भी दो, टी को पाई बाय फोर पुट कर दो, तो बच्चों ये तो कितना आ गया? Pi by four plus pi by four, pi by two. Pi by two का मतलब क्या आ गया? इसकी value tan pi by two क्या आ गई? Infinity. Tan pi by two infinity आ गई है ना। या आप, आप ना, ना लिखो इसको, इन्फिनिटी ना लिख के आप सीधा ही बस क्या लिखो, टेन पाई बाय टू की फॉर्म में ही छोड़ दो। ये आ गया। ये किसका स्लोप है बताओ? ये आ गया बच्चों स्लोप ऑफ टेंजेंट। और मैंने क्या बताया था, अगर ये टेंजेंट एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाती है तो फिर इसका स्लोप क्या होता है? टेन थीटा। तो मतलब इसको किसके इक्वल रख दो? टेन थीटा। हमें तो थीटा निकालना था ना, थीटा कितना आ गया बच्चों? पाई बाय टू। यानी कि ये टेंजेंट एक्स एक्सिस के साथ कितने एंगल बनाती है? पाई बाय टू। यानी ये टेंजेंट एक्स एक्सिस के क्या है बच्चों? परपेंडिकुलर है। तो ऑप्शन नंबर डी आ गया। आपको डायग्राम से समझ रहे हैं कि टेंजेंट कितना एंगल बनाती है एक्स एक्सिस के साथ, मतलब कि जो भी टेंजेंट का स्लोप होगा ना उसको आप टेन थीटा से इक्वेट कर देना और आपके थीटा की जो भी वैल्यू आएगी वो हमारा क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया बच्चों, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। If the curve this and this cut each other orthogonally, orthogonally का मतलब क्या होता है, ये दोनों कर्व आपस में क्या है बच्चों, परपेंडिकुलर है। तो दो कर्व के बीच का एंगल निकालना आपको पता है क्या? मैं आपको बता देता हूँ, एंगल बिटवीन टू कर्व्स। बच्चों जो दो कर्व के बीच का एंगल होता है ना, वो उनकी टेंजेंट के बीच का एंगल होता है, angle between their tangents at point of intersection. जहां पे वो दो कर्व आपस में मीट करती है, ऐसे इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के ऊपर दोनों कर्व के ऊपर हम क्या ड्रॉ करते हैं, टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, और उन टेंजेंट के बीच में जो एंगल होता है उसी एंगल को हम क्या बोलते हैं, angle between these two curves बोलते हैं। तो अब ये दोनों कर्व क्या करती है, आपस में ऑर्थोगोनल टच करती है, मतलब इनकी दोनों की जो टेंजेंट है वो आपस में क्या है बच्चों, परपेंडिकुलर है। टेंजेंट्स आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। कर्व परपेंडिकुलर है, इसका मतलब कौन परपेंडिकुलर है, टेंजेंट। और टेंजेंट आपस में परपेंडिकुलर है तो इन दोनों के स्लोप की जो प्रोडक्ट है बच्चों वो कितनी है, माइनस वन है। ठीक है, बस आपको दोनों टेंजेंट का स्लोप निकालना है और उनकी प्रोडक्ट को क्या रख देना, माइनस वन के इक्वल रख देना। स्लोप निकालना आपको आता ही है। इसका डेरिवेटिव करो, a into d y by d x plus two x और सेवन का डेरिवेटिव जीरो, इस पॉइंट पे है ना, पॉइंट गिवन पॉइंट के ऊपर निकाला करो, one one, a into d y by d x minus plus two equal to zero. तो d y by d x की वैल्यू यहाँ से आ गई minus two by a. First equation जो है, फर्स्ट कर्व जो है उसकी टेंजेंट का स्लोप आ गया। अब सेकंड को कंसीडर कर लो, ये तो आसान है, d y by d x equal to क्या आ गया, three x square, three into one का स्क्वायर यानी कि थ्री। इन दोनों की प्रोडक्ट को क्या पुट कर दो बच्चों, minus two by a into three को माइनस वन पुट करो तो six by a is equal to क्या आ गया, वन, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। जब भी करो ऑर्थोगोनल गिवन होना तो आप क्या किया करो, दोनों d y by d x की प्रोडक्ट को क्या रख दो, माइनस वन, और अगर ये पॉइंट गिवन है तो बहुत अच्छी बात है, गिवन नहीं है तो आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन दोनों कर्व का निकालना पड़ेगा। जैसे यहाँ से भी y और यहाँ से भी y की वैल्यू को इक्वेट करके और फिर x निकल जाएगा, फिर x को यहाँ पुट करेंगे y निकल जाएगा, तो वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ढूंढना जरूरी है। अब इस क्वेश्चन में देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, एच ए यू 2023 के अंदर अब की बार क्वेश्चन पूछा गया था इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर। कहता है ए की वैल्यू बताओ जिससे ये दोनों कर्व आपस में क्या हो जाए बच्चों, परपेंडिकुलर हो जाए। फिर वही बात है, कर्व दोनों आपस में परपेंडिकुलर है, यानी दोनों के जो टेंजेंट है उनके स्लोप की प्रोडक्ट क्या होगी बच्चों, माइनस वन। बट इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कहीं पे भी अपने को नहीं गिवन है। तो मैं आपको तरीका बताता हूँ इस क्वेश्चन का। देखो, या तो हम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालेंगे, मेथड वन क्या है, find point of intersection first, क्योंकि ये मेथड आप सीखोगे ना तो आपकी सारे क्वेश्चन के अंदर ये मेथड हेल्प करेगा। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने की हैबिट डाल लो। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का मतलब होता है ये दो करो बच्चों आपस में कहाँ पे मीट करती है। जैसे हम टेंथ क्लास में दो स्ट्रेट लाइन को सोल्व करके आपस में एलिमिनेशन मेथड से पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालते थे, वैसे ही कर्व को भी सोल्व कर सकते हैं। इस कर्व में y की वैल्यू ये है, इस कर्व में y की वैल्यू ये है, तो दोनों को इक्वेट कर दो, y y को इक्वेट कर दो दोनों तरफ है ना। तो यहाँ से क्या आ गई, x की वैल्यू आ गई, देखो x square into one plus a, तो x की वैल्यू आ गई बच्चों क्या, root of one upon one plus a, और y किसके इक्वल है, एक्स स्क्वायर। देखो किसी में पुट कर दो, इधर पुट कर दो, इधर पुट कर दो, और एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या है अपनी one upon one plus a, तो यानी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो आ गया वो क्या आ गया, एक्स, एक्स की वैल्यू ये है और y की वैल्यू क्या है बच्चों, इसका स्क्वायर है। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की अगर मेरे को कहीं पे भी जरूरत पड़ेगी ना तो मैं इसको यूज कर लूंगा। बट अब मैं आपको बताता हूँ, देखो इस क्वेश्चन को छोटा मेथड ये दे रखा है y की इक्वेशन और एक ये कर्व की इक्वेशन दे रखी है, आप d y by d x निकालो, दोनों कर्व से d y by d x निकाल लो। वन माइनस ये तो कितना आ गया माइनस के टू एक्स, और यहाँ से बच्चों d y by d x निकालोगे तो कितना आएगा टू एक्स। अब इन दोनों की प्रोडक्ट को क्या पुट करोगे, माइनस वन, यहाँ तक तो आपको सबको पता है ना। तो यहाँ से मल्टीप्लाई करो तो four a x square equal to क्या आ गया वन, तो फोर ए की वैल्यू क्या आ गई बच्चों वन बाई एक्स, या इतना ही छोड़ लो एक बार। अब आप खुद बताओ आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, ए की। आपको अगर ए चाहिए तो बच्चों आपको एक्स स्क्वायर खत्म करना पड़ेगा। अब एक्स स्क्वायर को खत्म करने के देखो दो तरीके हैं, एक्स स्क्वायर को खत्म करने के दो तरीके हैं, या तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देखो यहाँ से आपने निकाला है उसकी वैल्यू पुट कर दो, क्योंकि कई बार ऐसा होगा कि इस रिलेशन में x भी होगा और y भी होगा, तो फिर आप x और y की ये वाली वैल्यू क्या कर देना, पुट कर देना। Four a into x square, बता सकते हो आप मेरे को एक्स स्क्वायर बच्चों यहाँ से कितना है, ये क्या है एक्स है ना, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो कितना आसान हो गया क्वेश्चन। अब बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, four a upon one plus a is equal to one, तो यानी कि four a equal to one plus a, three a is equal to one, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई वन बाय थ्री, और यही अपने क्वेश्चन का आंसर है। आपका काम सिर्फ एक ही है कि इन दोनों स्लोप की प्रोडक्ट को क्या पुट कर दो, m one into m two को माइनस वन। उसके बाद क्या होगा, या तो इसके अंदर x या y में से कोई एक वेरिएबल आएगा या दोनों आएंगे, उसकी वैल्यू कहाँ से लेके आओगे, इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से, और आपका आंसर आ जाएगा पहले स्टेप के अंदर। अब देखना इस क्वेश्चन के अंदर क्या होगा, ये कहता है ये दो कर्व है, ये भी आपस में ऑर्थोगोनल कट करती है, तो एट के स्क्वायर की वैल्यू बताओ। यहाँ पे भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन नहीं है, तो पहला स्टेप क्या होगा अपना, find point of intersection. Point of intersection निकालो। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से बच्चों घबराना नहीं है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का सिर्फ मतलब यही है कि दोनों इक्वेशन से या तो एक बार x की वैल्यू को इक्वेट कर लो या y की वैल्यू को इक्वेट कर लो, और वहां से एक वेरिएबल निकाल लो। एक वेरिएबल आ गया तो इसमें पुट करके दूसरा निकल जाएगा, ठीक है। तो आप बताओ यहाँ से क्या है, वाई स्क्वायर है, और यहाँ से क्या है, एक्स वाई है। तो यहाँ से मैं क्या निकाल लेता हूँ, वाई निकाल लेता हूँ एक बार। वाई क्या आ गया बच्चों, के बाई एक्स। वाई अगर के बाई एक्स आ गया तो इसको यहाँ पुट करो, वाई स्क्वायर क्या हो जाएगा बताओ फिर, के बाई एक्स का होल स्क्वायर, और ये क्या आ गया, k square by x square equal to x, यानी कि एक्स क्यूब इक्वल टू आ गया बच्चों के स्क्वायर। मुझे एक्स चाहिए तो ये क्यूब है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, पावर वन बाई थ्री, यानी कि एक्स की वैल्यू आ गई बच्चों कितनी, के की पावर टू बाई थ्री। अभी तो क्या चाहिए मेरे को, वाई भी चाहिए, तो यहाँ से देखना वाई स्क्वायर इक्वल टू क्या है बच्चों, एक्स, और एक्स कितना है, के की पावर टू बाई थ्री। अब ये तो स्क्वायर है, दोनों तरफ स्क्वायर रूट करोगे तो ये टू से टू कट जाएगा, तो वाई क्या आ गया अपना, के बाई थ्री, के की पावर वन बाई थ्री। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यानी एक्स और वाई की वैल्यू पहले एक्स लिखना है और फिर वाई लिखना है, ठीक है। अब देखो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अपने को नहीं गिवन था ना, तो मैंने सोल्व करके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पहले निकाल लिया। अब तो बस मेरा एक ही काम रह गया कि दोनों कर्व से मैं d y by d x निकालूंगा और उनके प्रोडक्ट को क्या पुट करेंगे, माइनस वन। करो इसको सोल्व। यहाँ से बच्चों क्या होगा, यहाँ से आप two y d y by d x equal to one, तो d y by d x की वैल्यू आ गई वन बाई टू वाई, और यहाँ से you into we rule लगाओ, फर्स्ट फंक्शन सेम, सेकंड का derivative, second function same, first का डेरिवेटिव, ये d y by d x आपका कितना आएगा, माइनस वाई बाई एक्स। तो आप तो बस पुट कर दो इन दोनों की प्रोडक्ट को, क्या पुट कर दो? माइनस वन, माइनस से माइनस दोनों तरफ काट दो, वाई से वाई कट गया तो one by two, one by two और एक्स को उधर शिफ्ट कर दे, वन बाई टू क्या आ गया बच्चों? एक्स आ गया। अब देखो मुझे यहाँ पे एक्स मिला तो मुझे सिर्फ एक्स की वैल्यू निकालने से ही काम चल जाता है ना, तो वाई की वैल्यू निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी, बट वो मुझे पता नहीं था पहले, हो सकता है यहाँ पे वाई भी आ जाता है इसके अंदर। तो एक्स की वैल्यू क्या है बच्चों? के की पावर टू बाई थ्री। अब बताओ यहाँ से क्या निकालना है आपको? एट के स्क्वायर की वैल्यू तो निकालनी है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा मैं तो टू इंटू के की power two by three is equal to बच्चों क्या आ गया? वन आ गया। मुझे के स्क्वायर चाहिए, मतलब ये नीचे क्या चाहिए? थ्री नहीं चाहिए ना, तो दोनों तरफ क्या कर दो? क्यूबिंग कर दो। दोनों तरफ आप क्यूबिंग करोगे तो बताओ टू का क्यूब एट और के की पावर टू बाई थ्री का क्यूब करोगे तो क्या आ जाएगा? के स्क्वायर आ जाएगा, और वन का क्यूब करोगे तो क्या आएगा? वन। देखो पहले स्टेप के अंदर आंसर आ गया, एट के स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? वन आ गई। अब इस क्वेश्चन में देखो क्या बोला गया है, if the tangent to this curve, ये कर्व की इक्वेशन है, y equal to कोई फंक्शन है x का, at any point is parallel to y axis. बच्चों टेंजेंट अगर y axis के पैरेलल है, ध्यान से देना y axis के पैरेलल है, तो स्लोप ऑफ टेंजेंट, कोई भी लाइन जो y axis के पैरेलल होती है उसका स्लोप क्या होता है? इनफाइनाइट। और स्लोप ऑफ टेंजेंट को क्या बोलते हैं? dy by D x. तो dy by D x की वैल्यू क्या आ गई? Infinity, option number C. इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the normal to the curve this at a point makes 135 degree angle with x axis. बच्चों अब की बार एक्स एक्सिस के साथ एंगल बनाती है 135 डिग्री का, बट कौन? टेंजेंट नहीं, नॉर्मल। तो अगर एक देखो नॉर्मल भी क्या होती है, एक लाइन होती है ना, अगर एक लाइन एक्स एक्सिस के साथ कुछ एंगल बनाती है तो उस लाइन का हम क्या निकाल सकते हैं? स्लोप निकाल सकते हैं ना। ये किसका स्लोप होगा बच्चों? स्लोप ऑफ नॉर्मल, क्योंकि एंगल लाइन नॉर्मल का दे रखा है तो नॉर्मल का स्लोप निकाल पाएंगे। ये कितना होता है? टेन वन थर्टी फाइव, और टेन वन थर्टी फाइव को हम कैसे सोल्व करते हैं? माइनस टेन फोर्टी फाइव हो जाएगा, यानी कि माइनस वन। बच्चों ये माइनस वन आपका D Y by D x की वैल्यू नहीं है, ये माइनस वन नॉर्मल का स्लोप है, और नॉर्मल का स्लोप है तो बता दो टेंजेंट का स्लोप कितना होगा? स्लोप ऑफ टेंजेंट वो वन हो जाएगा, और स्लोप ऑफ टेंजेंट को ही तो क्या बोलते हैं? D Y by D x बोलते हैं। तो D Y by D x की वैल्यू क्या आएगी इस क्वेश्चन में? वन, ऑप्शन नंबर ए। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the slope of tangent to this curve at this point. ये तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन हो गया। स्लोप ऑफ टेंजेंट आपको निकालना है, कर्व की इक्वेशन गिवन है। स्लोप ऑफ टेंजेंट का मतलब बच्चों क्या होता है? सिर्फ d y by d x, derivative कर दो, ये आ गया। तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू आप निकाल लो, eight minus two x divide by two, two को लेके काट दो, फोर माइनस एक्स आ गया। एट कहाँ पे निकालना है? X is equal to five पे, x is equal to five के ऊपर निकालना है स्लोप ऑफ टेंजेंट ये गलत है। At the point this is, x को फाइव पुट करोगे तो d y by d x कितना आ गया बच्चों, फोर माइनस फाइव यानी कि माइनस वन। तो अगर स्लोप ऑफ टेंजेंट पूछा जाता ना तो स्लोप ऑफ टेंजेंट तो माइनस वन ही आएगा, लेकिन इसने आंसर पाई इसकी फॉर्म में दे रखे, तो ये ऑप्शंस क्या है बच्चों सारे के सारे रॉन्ग है। मैं बताता हूँ कि क्या पूछना चाहता था क्वेश्चन में कि इसने ऐसे ऑप्शन दे दिए। इसने पूछा है slope of tangent to this curve at this point. बच्चों स्लोप की वैल्यू कभी भी एंगल की फॉर्म में नहीं आती ना, स्लोप तो क्या होता है, कोई कॉन्स्टेंट नंबर होता है, ये आ गया। बट आपको दे रखे ये, ये पूछना ये चाहता है, the correct जो क्वेश्चन है ना वो ये है, the angle made by the tangent to the curve, curve की इक्वेशन जो भी आपको ये गिवन है यही at x is equal to five is, ये ऑप्शन फिर आपको गिवन है, है ना। एंगल पूछा है इसने तो, यानी कि एंगल पूछा है तो कहने का मतलब स्लोप ऑफ टेंजेंट अगर ये है तो मैंने क्या कहा था, जब भी ये पूछे कि टेंजेंट एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाती है तो इस स्लोप को टेन थीटा के इक्वल पुट कर दिया करो। तो टेन थीटा की वैल्यू माइनस वन बच्चों कहाँ पे होती है आपको समझ गए, थीटा वन थर्टी फाइव यानी कि थ्री पाई बाई फोर। इस क्वेश्चन का आंसर फिर आता थ्री पाई बाई फोर। लेकिन अगर सिर्फ स्लोप ऑफ टेंजेंट पूछा जाएगा तो ये अपना क्या है, करेक्ट आंसर है। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसका आंसर क्या होगा आपका थ्री पाई बाई फोर। दोनों आपको पता होना चाहिए। ये आसान क्वेश्चन है। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बच्चों आपको बतानी है, ये कर्व की इक्वेशन है और ये आपको पॉइंट दे रखा है, तो पॉइंट के लिए आपको एक्स कोऑर्डिनेट तो दे रखा है, वाई कोऑर्डिनेट गिवन नहीं है, तो वाई कोऑर्डिनेट मैं निकाल लेता हूँ। एक्स की वैल्यू कितनी है, पाई बाई थ्री यानी कि cos pi by three one by two, तो पासिंग पॉइंट आ गया अपना एक्स, एक्स कितना है पाई बाई थ्री और वाई कितना है वन बाई टू, पॉइंट तो आ गया। अब क्या चाहिए मेरे को बच्चों, स्लोप, किसका स्लोप, टेंजेंट का, क्योंकि इक्वेशन किसकी निकालनी है, टेंजेंट की। टेंजेंट का स्लोप निकालना अपने को आता ही है, d y by d x होता है वो तो, माइनस साइन एक्स और एक्स की वैल्यू पुट कर दो पाई बाई थ्री यानी minus root three by two, तो स्लोप भी आ गया। इक्वेशन निकाल लो, equation of tangent is y minus y one equal to m into x minus x one, cross multiply कर दो, इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दो, two y minus one equal to minus root three x minus minus plus, और ये कितना आ जाएगा पाई और रूट थ्री बाई थ्री यानी कि बाई रूट थ्री आ जाएगा। तो देख लो ये वाई के साथ रूट थ्री मल्टीप्लाई है, रूट थ्री से क्या कर दो आप दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो, रूट थ्री से बच्चों मल्टीप्लाई करोगे two root three y minus root three, इसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई करोगे ये थ्री हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा पाई। सिंप्लीफाई कर लो बस इसको, ये थ्री एक्स इधर आके प्लस हो जाएगा plus two root three y और ये माइनस रूट थ्री उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन का आंसर है three x plus two root three y, option number क्या है बी मैच कर रहे हैं ना।
इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है? The equation of tangent निकालनी है, ये कर्व की इक्वेशन दे रखी है, ये पॉइंट दे रखा है तो बस फिर वही क्वेश्चन इससे पहले क्या निकाल लो? वाई निकाल लो। वाई क्या है बच्चों? Two sine x plus sine two x. X की वैल्यू क्या पुट करो? सिक्सटी डिग्री यानी कि पाई बाय थ्री तो ये क्या आएगा? Two sine pi by three और sine two pi by three बच्चों साइन वन ट्वेंटी भी कितना होता है? रूट थ्री बाई टू होता है ना तो root three plus root three by two यानी ऐसा कर लो ना, टू एलसीएम ले लो, ऊपर कितना आ गया? Two root three plus root three यानी कि three root three by two ये वाई आ गया। तो यानी पॉइंट जो था वो क्या आ गया आपका? एक्स की वैल्यू दे रखी है क्वेश्चन में और वाई की वैल्यू हमने निकाल दी लास्ट क्वेश्चन की तरह। ये तो क्या आ गया? पॉइंट ऑफ़ कॉन्टैक्ट आ गया, जहाँ पे ये टेंजेंट इस कर्व को मीट करती है। अब क्या निकालना है अपने को? स्लोप। स्लोप का मतलब क्या होता है? D y by d x. Tangent का स्लोप का मतलब है बच्चों d y by d x. निकाल दो d y by d x. Two cos x और साइन टू एक्स का डेरिवेटिव बच्चों टू कोस टू एक्स और पुट कर दो आप एक्स की जगह कितना? सिक्सटी डिग्री यानी कि pi by three. Cos pi by three होता है वन बाय टू और cos one twenty, cos one twenty कितना होता है? माइनस वन बाय टू। तो ये कितना आ गया? वन माइनस वन यानी कि जीरो। ये टेंजेंट का स्लोप आ गया। सो इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट बताओ, इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट क्या आ गई? Y minus y one equal to m into x minus x one. ये तो कंप्लीट क्या हो गया? जीरो। तो y minus three root three by two equal to zero. तो y क्या आ गया? Three root three by two. Cross multiply कर दो, टू वाई की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? Three root three. Two y equal to three root three. Option number C आ गया। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है? If this line is a tangent to this curve at what point, ये कहना चाहता है। देखो आपसे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पूछा है, ये कर्व है, मैं आपको रफ डायग्राम बना के समझाता हूँ। और ये रेड वाली लाइन क्या है? एक टेंजेंट है। ये बोलता है कि इस टेंजेंट की इक्वेशन तुम्हारे को मैं बता देता हूँ क्या इक्वेशन है, y equal to x minus eleven, या इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो y को उधर शिफ्ट कर दो, x minus y minus eleven equal to zero. ये कहता है बच्चों ये रेड वाली लाइन की इक्वेशन ये है जो कर्व की टेंजेंट का काम कर रही है। तो ये पॉइंट बता दो आपकी ये टेंजेंट किस पॉइंट के ऊपर है, इसके कोऑर्डिनेट निकालने हैं। आप एक बात बताओ, पॉइंट का मतलब आपको एक्स और वाई की वैल्यू चाहिए, एक्स और वाई की क्या चाहिए बच्चों? वैल्यू चाहिए। तो आप एक ये काम कर सकते हो कि यहाँ से टेंजेंट का स्लोप निकाल लो। देखो यहाँ से बताओ इसका स्लोप निकाल सकते हो क्या आप? Slope of tangent, slope of tangent क्या होता है स्लोप बताओ? Minus coefficient of x upon coefficient of y. ये क्या आ गया? स्लोप ऑफ टेंजेंट आ गया। और एक स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालने का मेरे पास और भी तरीका है, क्या? D y by d x, क्योंकि कर्व की इक्वेशन दे रखी है ना अपने को। देखो कर्व की इक्वेशन लिखो, आप डायग्राम बनाओगे ना, मैं कहता हूँ आधे क्वेश्चन आपके एओडी में वहीं सोल्व हो जाता है, आपको समझ आ जाता है क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। तो यहाँ से d y by d x निकाल लो, क्या गया? अब आप मेरे को बताओ, ये d y by d x भी किसको रिप्रेजेंट करता है? स्लोप ऑफ़ टेंजेंट को। ये d y by d x भी तो क्या होता है? स्लोप ऑफ़ टेंजेंट ही होता है। और एक स्लोप ऑफ़ टेंजेंट अपने को यहाँ से भी पता है वन, क्यों? क्योंकि ये टेंजेंट की इक्वेशन है तो मतलब उससे स्लोप भी निकल जाएगा। तो आप क्या करो, दोनों स्लोप ऑफ़ टेंजेंट को बच्चों इक्वेट कर दो, एक तो ये वाला और एक ये वाला। तो three x square minus one equal minus eleven equal to one, तो थ्री एक्स स्क्वेयर कितना आ गया? ट्वेल्व। एक्स स्क्वेयर बच्चों कितना आ गया? फोर। एक्स की वैल्यू आ गई प्लस माइनस टू। देखो प्लस माइनस टू ही यूज करना है एक बार, है ना, क्योंकि ऑप्शन में क्या है, नन ऑफ़ this भी है ना। तो एक बार आप एक्स को क्या पुट करो टू, और एक बार आप एक्स को क्या पुट करो माइनस टू। कहाँ पे पुट करोगे, चाहे तो गिवन, चाहे इस लाइन में पुट कर लो चाहे इस लाइन में पुट कर लो, एक ही बात है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों लाइन आपस में क्या करती है, इंटरसेक्ट तो करती है। तो y की वैल्यू क्या है, x minus eleven, यानी कि two minus eleven minus nine, तो पॉइंट पी आपका आ गया टू कोमा माइनस नाइन। और देखो ऑप्शन में गिवन है टू कोमा माइनस नाइन हो गया। अब अगर माइनस टू पुट करोगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, माइनस टू माइनस इलेवन यानी कि माइनस थर्टीन, तो पॉइंट अपना कितना आएगा, माइनस टू माइनस थर्टीन। ये तो ऑप्शन में है नहीं, but two comma minus nine तो ऑप्शन में है ना, टू कोमा माइनस नाइन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अच्छा ये देखो, एट what point, वही पॉइंट की वैल्यू पूछी है आपसे, पॉइंट के कोऑर्डिनेट पूछे हैं, ये कर्व दे रखी है, जो टेंजेंट है बच्चों वो इस लाइन के क्या है, पैरेलल है, बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है। ये कर्व है, आप डायग्राम एक बार बनाया करो, उससे क्लियर हो जाएगा कि क्या कंडीशन हम यूज करने वाले हैं। ये रेड वाली लाइन क्या है, इस कर्व की टेंजेंट है। लास्ट क्वेश्चन में बच्चों क्या गिवन थी अपने को, टेंजेंट की इक्वेशन ही दे दी थी क्वेश्चन में, लेकिन अब की बार टेंजेंट की इक्वेशन तो नहीं दी, बट ये कह दिया कि ये जो टेंजेंट है ना, ये बच्चों इस लाइन के क्या है, पैरेलल है, ये दोनों आपस में लाइन क्या है, पैरेलल है। तो मुझे तो ये लाइन की इक्वेशन गिवन है, इसका स्लोप बता सकते हो कि आप स्लोप थ्री होगा, या तो फिर एक्स और वाई को एक तरफ शिफ्ट करके फॉर्मूला लगा दो, minus coefficient of x upon coefficient of y, या y equal to m x plus c की हेल्प से m direct कितना है थ्री। अच्छा ये स्लोप है तो फिर बताओ टेंजेंट का स्लोप भी तो यही होगा ना, टेंजेंट का स्लोप ये क्यों होगा आप सोचो, क्यों, क्योंकि ये लाइन और टेंजेंट आपस में क्या है, पैरेलल है, तो टेंजेंट का स्लोप भी थ्री होगा। टेंजेंट का स्लोप क्या होता है, d y by d x होता है, और d y by d x की वैल्यू तो अपने को निकालनी आती है, यहाँ से कितना आएगा बोलो, four x minus one equal to three. तो एक्स की वैल्यू देखो डायरेक्ट कितनी आ गई, वन। अगर एक्स वन आ गया तो बच्चों वाई कितना आएगा बताओ, टू इंटू वन का square minus one plus one यानी कि टू, तो पॉइंट कितना आ गया अपना, एक्स वन है और वाई कितना है टू, ये पी पॉइंट बच्चों कितना आ गया वन कोमा टू। आसान क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the equation of tangent to this curve at the point where it meets x y axis. ध्यान आ गया, एक क्वेश्चन हमने आज किया था ऐसा। आपको इस क्वेश्चन में पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट नहीं गिवन है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालनी है तो बच्चों पॉइंट तो चाहिए ना, बट वो पॉइंट दे ही नहीं रखा, लेकिन एक उसके बारे में हिंट गिवन है कि वो जो पॉइंट है ना, जिस पॉइंट के ऊपर ये जो पॉइंट है ना बच्चों, ये जो पॉइंट पी है, ये पॉइंट कहाँ पे लाई करता है, lies on Y axis, ऐसा आपको हिंट में गिवन है, ठीक है। तो अगर ये पॉइंट वाई एक्सिस पे लाई करता है तो वाई एक्सिस पे तो बच्चों एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है इस पॉइंट का, जीरो होता है, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट तो मुझे मिल गया कितना, जीरो। अब मुझे क्या चाहिए, वाई की वैल्यू चाहिए। वाई कितना है क्वेश्चन में दे तो रखा है, तो ये पॉइंट किसके ऊपर है, कर्व के ऊपर है ना, तो इस पॉइंट के ऊपर अगर x की वैल्यू बच्चों जीरो है, x को जीरो पुट करोगे तो y भी क्या आ गया, जीरो। तो मेरा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो मेरे को नहीं गिवन था ना, वो मैंने निकाल दिया, क्या, जीरो कोमा जीरो। बस पॉइंट आ गया। अब तो मैं क्या निकालूंगा, स्लोप निकालूंगा और इक्वेशन आ जाएगी। D Y by D x निकाल लो, माइनस ई की पावर एक्स बाई टू और एक्स बाई टू का डेरिवेटिव होता है वन बाई टू, और एक्स को क्या पुट कर दो बच्चों, जीरो। तो माइनस ई की पावर जीरो इंटू हाफ यानी कि माइनस हाफ, ये क्या आ गया अपना स्लोप आ गया, स्लोप भी आ गया, पॉइंट भी आ गया। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट अपने को निकालनी है। Equation of tangent is y minus y one equal to m into x minus x one. Cross multiply करो, two y equal to minus x या two y plus x is equal to zero या फिर x plus two y equal to zero. Option number A आ गया। तो आपको कैसे भी करके क्या निकालना होता है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, उसके मैंने आपको तरीके बता दिए अलग अलग क्वेश्चन के जरिए। इस क्वेश्चन में ये क्या कहता है, the point, point निकालना है अपने को where the tangent to this curve at this point meets x axis. बच्चों ये कहता है कि टेंजेंट जो लाइन होगी ना वो एक्स एक्सिस को किस पॉइंट पे जाके मीट करेगी। मैं आपको एक रफ डायग्राम बना के दिखाता हूँ क्या है। डायग्राम के थ्रू आपको समझ आ जाएगा कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। ये एक कर्व है और ये कर्व के ऊपर क्या है बच्चों, आपने एक टेंजेंट ड्रॉ कर दी और ये पॉइंट आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है जीरो कॉमा वन। अब मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ड्रॉ कर देता हूँ। रफ डायग्राम है सिर्फ ये और कुछ नहीं है। ये आपका हो गया वाई एक्सिस और ये हो गया एक्स एक्सिस। आपसे ये पूछा गया है कि ये जो रेड वाली लाइन इस कर्व के ऊपर जो टेंजेंट आपने ड्रॉ की है वो एक्स एक्सिस को अगर मीट करेगी तो किस पॉइंट पे जाके मीट करेगी बच्चों, ये निकालना है। समझ गए आप। एक्स एक्सिस के ऊपर वाई कोऑर्डिनेट तो क्या होता है जीरो, बट एक्स कोऑर्डिनेट मेरे को नहीं पता, मैंने उसको क्या बोल दिया अल्फा। तो ये अल्फा की मेरे को वैल्यू निकालनी है। अब आप ये सोचो कि ये अल्फा कैसे निकलेगा। अगर आप इस टेंजेंट की इक्वेशन निकाल लेते हो, मैं क्या कहता हूँ, अगर आपने टेंजेंट की इक्वेशन निकाल दी, मान लो इस लाइन की आपको इक्वेशन मिल गई, तो इस इक्वेशन के अंदर हम y को जीरो पुट करके क्या x नहीं निकाल सकते? निकाल सकते ना, बिल्कुल, बस वही करना है मेरे को। तो पहला स्टेप मेरा क्या है, to find equation of tangent, क्योंकि टेंजेंट क्या होती है बच्चों, एक लाइन होती है। अगर एक लाइन की इक्वेशन मिल गई तो फिर तो हमें सिर्फ इतनी सी इतना काम करना है कि वो लाइन एक्स एक्सिस को किस पॉइंट पे जाके मीट करेगी, तो यानी कि उस लाइन की इक्वेशन में y की वैल्यू को क्या पुट कर देंगे जीरो, और वहां से क्या आ जाएगा एक्स आ जाएगा, एक्स आ गया तो पॉइंट आ गया। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल लो। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट के लिए वही काम, पॉइंट दे रखा है आपको, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट कितना है बच्चों? जीरो कॉमा वन। क्या निकाल लो? स्लोप निकाल लो। वाई दे रखे D Y by D x निकाल लेते हैं, टू इंटू ई की पावर टू एक्स, और एक्स की वैल्यू क्या है बच्चों? जीरो। तो आंसर क्या आ गया? टू। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या आ गई? Equation of tangent is y minus y one equal to m into x minus x one. तो y minus one equal to क्या आ गया? Two x. आगे सोल्व करने की जरूरत नहीं है, अब इसके अंदर बस पुट कर दो टू फाइंड पॉइंट क्यू। इसको मैं क्यू नाम दे देता हूँ। पुट करो इसके अंदर y को क्या? जीरो। अगर बच्चों y को जीरो पुट करोगे तो बताओ x कितना आ गया यहाँ से? माइनस वन बाय टू। तो फिर q point कितना आ गया? पहले x coordinate लिखो फिर y coordinate, answer आ गया अपना minus one by two comma zero. तो सिर्फ क्वेश्चन इतना सा था कि ये टेंजेंट जो है वो x axis को किस पॉइंट पे जाके मीट करेगी, किस पॉइंट पे जाके मीट करेगी, तो मैंने निकाल दिया। Y coordinate क्या है? जीरो। यहाँ पे इक्वेशन निकाल के y की वैल्यू को जीरो पुट कर दिया, x आ जाएगा आपका। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, मैंने अभी आपको ये बताया था कि एंगल निकालना है जो टेंजेंट जो है एक्स एक्सिस का बनाती है। इसका मतलब क्या है, पहले क्या निकाल लो, स्लोप निकाल लो। Put d y by d x को किसके इक्वल पुट करना है, वही टेन थीटा, और थीटा ही हमारा क्या होगा बच्चों, आंसर होगा। याद आ गया ना डायग्राम आपको। जब भी आपसे ये क्वेश्चन में पूछा जाए ना कि टेंजेंट एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाती है, तो लिख लो अपनी नोटबुक में, बस कर्व की हेल्प से d y by d x निकाल के उस पॉइंट के ऊपर और उसको टेन थीटा के इक्वल पुट कर दिया करो, और वो जो थीटा होगा वही हमारा क्वेश्चन में आंसर होगा। तो d y by d x बता दो बस, आप पहले इसको थोड़ा सोल्व कर लें। X square minus five x plus में सिक्स, तो d y by d x की वैल्यू आ गई बच्चों टू एक्स माइनस फाइव, इसमें एक्स को क्या पुट कर दो, टू, तो ये कितना आ गया माइनस वन, तो ये आ गया minus one equal to tan theta. और ये तो याद आ गया ना आपको, क्वेश्चन किया था आपने, थीटा कितना आया था थ्री पाई बाई फोर, तो ये टेंजेंट जो है वो एक्स एक्सिस के साथ बच्चों three pi by four degree का एंगल बनाती है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है कि if the curve this, ये curve touches the line this at this point, ये जो कर्व है बच्चों ये इस लाइन को टच करती है, तो बी और सी की वैल्यू बतानी है। आप मेरे को ये बताओ, ये कर्व है, रफ डायग्राम बना के आपको मैं दिखाता हूँ क्या है। टच करने का मतलब क्या होता है कि ये लाइन जो है वो इस कर्व की क्या है, टेंजेंट है। ये लाइन इस कर्व को टच करती है, मतलब ये इसकी क्या होगी, टेंजेंट होगी ना। और पॉइंट क्या है ये वन कोमा वन, और आपको बी और सी की वैल्यू निकालनी है। आप एक बार बताओ बी और सी की वैल्यू कैसे निकालोगे। एक तो ये हो सकता है कि ये जो पी पॉइंट है बच्चों ये कर्व के ऊपर लाई करता है, तो अगर मैं वन कोमा वन इस कर्व की इक्वेशन में पुट कर दूंगा तो बताओ बी और सी में क्या आ जाएगा कि रिलेशन आ जाएगा। अभी वैल्यू नहीं आएगी, बस क्या आएगा बी और सी में बच्चों एक रिलेशन आएगा, ठीक है। तो मेरे पास दो स्टेप है। पहले स्टेप में तो मैं क्या करूँगा, पुट करूँगा पी पॉइंट को इन करो, पी पॉइंट को कर्व में पुट कर दो। वन वन पुट करना है इसमें, one equal to one plus b plus c, यानी कि बच्चों बी प्लस सी की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। अभी एक रिलेशन है मेरे पास, है ना, अगर एक इक्वेशन मेरे को और मिल जाए बी और सी में तो मेरे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अब आप खुद देखो, पेपर के अंदर ये क्वेश्चन आ गया तो बस आगे सोल्व करने की जरूरत नहीं है। बच्चों आपसे बी और सी की वैल्यू पूछी गई है और ऐसी वैल्यू आएगी जहाँ पे बी और सी का सम क्या होगा, जीरो। तो आप बताओ इसका सम जीरो है क्या, नहीं है। इन दोनों का सम जीरो नहीं है, इनका सम जीरो नहीं है, इनका सम क्या है, जीरो है ना। माइनस वन और वन का सम जीरो है। तो पेपर में तो आप इस ऑप्शन को टिक कर देना, बट मैं कहता हूँ चार में से चारों ही ऑप्शन ऐसे हो जाए कि मैं सब सबका सम जीरो बना दूँ, जैसे ये दे दूँ माइनस टू एंड टू, समझ गए आप। तो इसके भरोसे मत रहो भाई, पेपर में ये क्वेश्चन आ गया और एक ही ऑप्शन ऐसा है तो आप उसको डायरेक्ट टिक कर दो। अब दूसरी इक्वेशन में कहाँ से लेके आऊँ, आपको याद आया कुछ? मैं ये कहता हूँ एक तो स्लोप ऑफ टेंजेंट आप ऊपर से निकाल लो और एक स्लोप ऑफ टेंजेंट बच्चों यहाँ से निकाल लो। आप बताओ मेरे को स्टेप नंबर टू में मैं क्या लिखने जा रहा हूँ। स्टेप नंबर टू, इक्वेट कर दो बच्चों स्लोप ऑफ टेंजेंट को। इक्वेट करो किसको, स्लोप ऑफ टेंजेंट्स को by finding in two ways, दो तरीके से फाइंड आउट कर लो। एक तो कैसे, d y by d x के तरीके से, d y by d x बता दो कितना आ गया इस क्वेश्चन में, टू एक्स प्लस में बी। अच्छा एक स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या है, y equal to x line का स्लोप क्या होता है, वन होता है ना, y equal to m x plus c, slope तो किसके इक्वल है, वन के, तो मतलब ये दोनों वैल्यू क्या आ गई, इक्वल आ गई। Two x plus b is equal to one, और एक्स की वैल्यू तो कितनी है, ये पॉइंट है ना, one plus b is equal to one, तो बी की वैल्यू देखो यहाँ से कितनी आसानी से आ गई, बी कितना है बच्चों, माइनस वन, अगर बी माइनस वन है तो सी तो कितना होगा फिर वन ही होगा, तो बी माइनस वन और सी वन, तो ये आंसर आ गया। तो मैंने आपको एक बेसिक तरीका भी बता दिया। एग्जाम के अंदर इस तरह के अगर ऑप्शन आते हैं कि एक ही ऑप्शन ट्रू दिखाई दे रहा है तो आपको आगे सोल्व करने की जरूरत नहीं है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इलिप्स के बारे में याद करो कुछ। अगर ये स्ट्रेट लाइन एक टेंजेंट है इस कर्व पे, ये कर्व कैसी है आपको याद आ रहा है कुछ, ये कर्व तो इलिप्स है। और बच्चों एक लाइन अगर इलिप्स की टेंजेंट बनती है, मैं कॉन्सेप्ट लिख देता हूँ, वही कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे भी लगाना है। If the line y equal to m x plus c is a tangent to the ellipse, ellipse की इक्वेशन क्या होती है जनरल फॉर्म में, x square by a square plus y square by b square is equal to one, then a square m square c square किसके इक्वल होता है, a square m square plus में बी स्क्वायर। कुछ कंडीशन याद आ गया ना, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं हम, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। मतलब कि कंडीशन ऑफ टेंजेंसी का मतलब होता है एक लाइन अगर इलिप्स को टच करती है तो वो किस कंडीशन पे टच करती है, जब सी स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, a square m square plus b square. और अगर यही क्वेश्चन हाइपरबोला का होता तो हाइपरबोला में बस क्या होता है, यहाँ बी स्क्वायर की जगह माइनस बी स्क्वायर आता है, तो बस बीच में बी स्क्वायर की जगह क्या लिख दो, माइनस बी स्क्वायर लिख दो, आपकी हाइपरबोला की कंडीशन बन जाएगी। तो अब आप मेरे को बताओ, ये जो लाइन दे रखी है यहाँ से बच्चों y की वैल्यू क्या आ गई? माइनस एक्स प्लस ए तो आप मुझे बताओगे यहाँ से m कितना है? माइनस वन और m x plus c c कितना है बच्चों? A c कितना है यहाँ पे इस क्वेश्चन में? A और ए स्क्वायर कितना है बताओ यहाँ से? ए स्क्वायर बच्चों कितना है? बड़ी वाली वैल्यू ए स्क्वायर होती है ना? सिक्सटीन और बी स्क्वायर कितना है? नाइन तो इस कंडीशन में पुट करना। सी स्क्वायर सी स्क्वायर का मतलब बच्चों यहाँ पे क्या है? सी की वैल्यू ए है इस क्वेश्चन में तो यानी कि a square equal to a square m square a square का मतलब क्या है? सिक्सटीन अब कई बच्चे यहाँ पे भी ए स्क्वायर लिख देंगे और यहाँ पे भी ए स्क्वायर लिख देंगे। नहीं बच्चों, ये ए स्क्वायर अलग है, क्योंकि इसमें ए क्या है? सी की वैल्यू है और ए स्क्वायर क्या है अपना? सिक्सटीन है। तो a square into m square और प्लस पी स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव तो ए की वैल्यू कितनी आएगी अपनी? प्लस माइनस फाइव इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है? The points at which the tangent to this curve is perpendicular to this line. बच्चों, मैंने आपको बताया था ना कि टेंजेंट अगर किसी दूसरी लाइन के परपेंडिकुलर गिवन हो या पैरेलल गिवन हो तो आपको कंडीशन क्या यूज करनी है, ये इंपॉर्टेंट होता है। नहीं तो हर क्वेश्चन आपको क्या लगेगा, नया लगेगा। आप डायग्राम बनाओ, ये टेंजेंट है, ये कहता है ये वाला पॉइंट बताओ, ये पॉइंट एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, जहाँ पे ये जो टेंजेंट है बच्चों ये किसी और लाइन के क्या हो, परपेंडिकुलर हो। ये लाइन क्या है, x plus three y equal to two. आप मुझे इस लाइन का स्लोप बता दो, ब्लू वाली लाइन का, minus coefficient of x upon coefficient of y. अगर ब्लू लाइन का स्लोप बच्चों ये है तो फिर इसका मतलब इस टेंजेंट का स्लोप कितना आ गया बताओ, थ्री आ गया। टेंजेंट का स्लोप कितना आ गया, थ्री। टेंजेंट का स्लोप तो मेरे को निकालना आता है, अगर y आपको दे रखा है तो बच्चों d y by d x निकाल लो, और ये d y by d x क्या होता है, स्लोप ऑफ टेंजेंट होता है ना, ये क्या होता है बच्चों, स्लोप ऑफ टेंजेंट। और स्लोप ऑफ टेंजेंट तो मेरे पास है कितना, थ्री, तो three x square equal to three, तो x square equal to one, x की वैल्यू क्या आ गई बच्चों, प्लस माइनस वन आ गई ना। और आप खुद देख लो एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें x की वैल्यू वन भी यूज की गई है और माइनस वन भी, आ, हाँ ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आएगा, बट x ही निकला है, तो अब x निकल गया तो क्या निकाल दो, y भी निकाल दो, एक बार x को वन, एक बार माइनस वन, y की वैल्यू क्या है बोलो, y चाहे तो इस, इस, इसके अंदर पुट करना पड़ेगा ना, क्योंकि ये लाइन तो करो के करो को टच ही नहीं करती ना। Y equal to x cube plus five, x को वन पुट करोगे और x को माइनस वन पुट करोगे तो ये पॉइंट तो कितना आ गया बच्चों, वन कोमा सिक्स, और ये पॉइंट कितना आ गया, minus one comma four, option number D आ गया। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, द सम ऑफ द, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, आप ये समझ लो, मैं आपको डायरेक्ट इसका शॉर्टकट बता देता हूँ कि शॉर्टकट क्या होता है। The sum of the intercepts made by the tangent to this curve at this point on the coordinate axis. देखो इसका मीनिंग क्या है, मैं आपको रफ डायग्राम बना के समझाता हूँ और आगे से इसको याद कर लेना। बेसिक मेथड हर क्वेश्चन को सोल्व करने का होता है। पहले टेंजेंट की इक्वेशन निकालेंगे और फिर एक लाइन के आपको इंटरसेप्ट निकालने हो तो क्या करते हो, एक्स के नीचे जो वैल्यू होती है उसको एक्स इंटरसेप्ट बोलते हैं, वाई के नीचे बच्चों जो वैल्यू होती है उसको वाई इंटरसेप्ट बोलते हैं, बट वो मेथड बहुत लेंथी हो जाएगा। इसका मतलब क्या है इस क्वेश्चन का, देखो ये क्या है, एक कर्व है, इस कर्व के ऊपर हमने ये लाइन रेड वाली लाइन ड्रॉ कर दी, क्या एक टेंजेंट, ये टेंजेंट है। अब ये कहता है ये टेंजेंट कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ कितना कितना इंटरसेप्ट बनाएगी, मतलब कि ये मैं ड्रॉ करता हूँ, ये लो वाई एक्सिस और ये मैंने ड्रॉ कर दिया एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस है और ये क्या है बच्चों वाई एक्सिस। अब ये टेंजेंट जो रेड वाली लाइन है को आपका इंटरसेप्ट क्या होते थे, ये वाली जो डिस्टेंस है उसको क्या बोलते हैं, एक्स इंटरसेप्ट, और ये इंटरसेप्ट क्या है बच्चों, ओ से लेके बी वाई इंटरसेप्ट है। वैसे तो इंटरसेप्ट क्या होते हैं, एक्स कोऑर्डिनेट होता है, इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट, ये नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है ना, बट अगर सम पूछा है उनका मतलब सम का मतलब यहाँ पे लेंथ का सम पूछा गया है, तो मतलब ओ ए प्लस ओ बी इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया। तो डायरेक्ट शॉर्टकट क्या है या कॉन्सेप्ट क्या है आप समझ लो, बस एक बार ध्यान से समझ लो, सारे के सारे क्वेश्चन इस कॉन्सेप्ट के ऊपर आपके सोल्व हो जाएंगे। कॉन्सेप्ट ये होता है, अगर मान लो कर्व की इक्वेशन है बच्चों एक्स की पावर एम प्लस वाई की power m is equal to a की पावर एम, ए कोई कॉन्स्टेंट है, ठीक है, ध्यान रखना यहाँ पे एक्स वाई और ए तीनों की जो पावर है बच्चों क्या है, सेम है, एक्स वाई ए तीनों की सेम पावर होनी चाहिए। मैं शॉर्टकट बता रहा हूँ आपको, ठीक है, कई बार क्वेश्चन में सेम पावर गिवन नहीं होगी तो मैं बताऊंगा सेम पावर कैसे बनेगी, सेम पावर होनी चाहिए तभी ये शॉर्टकट अप्लाई होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तीनों की पावर क्या होनी चाहिए, सेम होगी, ठीक है। Then sum of, then आप ये मान लो सम ऑफ छोड़ो, पहले मैं आपको तरीका बता देता हूँ। Then if tangent makes intercepts on the x axis and y axis, कुछ तो इंटरसेप्ट बनाएगी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के साथ, तो x intercept plus y intercept, ध्यान से सुनना बच्चों अब ये बात, एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट की पावर कर दो, मान लो इसकी पावर कुछ एन है, इसकी पावर कुछ एन है, ये क्वेश्चन में पूछी जाएगी कि एक्स, एक्स जो इंटरसेप्ट है उसकी power three plus y intercept की पावर फोर, उन दोनों थ्री दोनों की पावर क्या होगी सेम। तो इसका आंसर क्या होगा, ध्यान से सुनो मेरी बात, ए की पावर क्या होगा बच्चों, ए की पावर और ये जितनी पावर यहाँ पे पूछी गई है क्या होगा, ए की पावर एन होगा। ए क्या है यहाँ पे, ए बच्चे कई बार गलती से क्या यूज कर देते हैं, ये पूरा नंबर यूज कर देते हैं, बट जो पूरा नंबर तो ए की पावर एम है ना, हमें इसमें से सिर्फ ये ए यूज करना है। क्या यूज करना है, सिर्फ ये वाला ए यूज करना है। तो और इसकी पावर कितनी कर देंगे, जितनी इंटरसेप्ट की पावर क्वेश्चन में पूछी गई है वो, जैसे इस क्वेश्चन से आपको समझ आएगा, आप देखो ध्यान से, इस क्वेश्चन में कर्व की इक्वेशन आपको ऐसी गिवन है, बट अभी आप याद करो मैंने क्या बताया था, कर्व की इक्वेशन के अंदर x, y और a तीनों नंबर की पावर क्या होनी चाहिए सेम, बट यहाँ पे तो फोर की पावर वन है और इन दोनों की पावर कितनी है वन बाय टू, तो मैं इसको फोर को बताओ रूट सिक्सटीन लिख सकता हूँ ना। इससे क्या हुआ कि x की, y की और सिक्सटीन की तीनों की पावर कितनी होगी बच्चों, हाफ होगी, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या गया है, उन दोनों इंटरसेप्ट का सम पूछा गया है, मतलब आपसे पूछा गया है एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट का सम। सम का मतलब बच्चों इनकी पावर कितनी है बताओ, वन और वन है ना। तो मैंने आपको क्या बताया था, इसकी पावर ये है, ये तो रूट ए हो गया ना, तो इसमें ए की पावर कितनी करोगे, ये वाली पावर वन। अब ए यहाँ पे बच्चों फोर नहीं है, ए यहाँ पे कितना है सिक्सटीन है, और सिक्सटीन किसका रूट होता है टू फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर रूट, ये सिक्सटीन ही तो दे रखा है, कंफ्यूज करने के लिए लिखा हुआ है बस, ठीक है। आंसर क्या आ गया इस क्वेश्चन का, सिक्सटीन। ये पॉइंट जो भी गिवन होता है ना, इस पॉइंट की कोई वैल्यू नहीं है, चाहे कुछ भी गिवन हो, ये पॉइंट इस पॉइंट से अपने को कोई मतलब नहीं है। अब जैसे एक और क्वेश्चन कराता हूँ आपको, if the tangents at any point on the curve this cuts off intercepts P and Q on the axis, मतलब यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपको बच्चों क्या गिवन है, एक्स इंटरसेप्ट बनाती है उसकी लेंथ है पी और वाई इंटरसेप्ट की वैल्यू है क्वेश्चन में क्यू, तो आपको फाइंड आउट क्या करना है, पी की power minus four by three और प्लस क्यू की power minus four by three. P का मतलब क्या है बच्चों, मैंने अभी बताया था आपको एक्स इंटरसेप्ट, और क्यू का मतलब क्या है वाई इंटरसेप्ट, और आपको इन दोनों की कितनी पावर निकालनी है बच्चों, माइनस फोर बाय थ्री करके सम निकालना है। तो आप मेरे को बताओगे डायरेक्ट क्या होगा इसका आंसर, ए की पावर क्या होगा बच्चों, ए की पावर कितनी, जितने इन दोनों की पावर की गई है, ये अपने क्वेश्चन का क्या होगा आंसर होगा। बस ए बता दो आप मेरे को, ए बता सकते हो, यहाँ पे ए ए ही है, क्यों, एक्स की, वाई की और ए की तीनों की पावर सेम, मतलब ए इसको ए ही यूज कर सकता हूँ मैं, और ए की power minus four by three अपने इस क्वेश्चन का क्या है आंसर आ गया। तो देखो शॉर्टकट पता होने के बाद ये सारे के सारे क्वेश्चन कितने ईजी वे में आप सोल्व कर पाओगे। अब इस क्वेश्चन में देखो the abscissa of the point, इसमें कॉन्सेप्ट लिख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। स्ट्रेट लाइन के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ, अगर कोई भी स्ट्रेट लाइन है, देखो ऐसे, अगर बच्चों कोई भी स्ट्रेट लाइन है, ये लाइन है, अगर आपको कभी भी मैथ में ये गिवन हो कि ये स्ट्रेट लाइन दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के साथ इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है, तो इस लाइन का स्लोप हमेशा बच्चों याद रखना, अगर इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है तो ये मान लो ए है, तो ये भी कितना है ए, तो ये पॉइंट हो गया बच्चों ए कोमा जीरो और ये पॉइंट हो गया जीरो कोमा ए, तो आप इस लाइन का स्लोप बता सकते हो क्या क्या होगा slope, y two minus y one upon x two minus x one, यानी कि zero minus a upon a minus zero कितना होगा बच्चों माइनस वन। हमेशा याद रखना, अगर एक लाइन दोनों एक्सिस के साथ इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है तो उस लाइन का स्लोप हमेशा कितना होगा बच्चों माइनस वन होगा। तो कॉन्सेप्ट ये हुआ, if any line makes equal intercepts equal intercepts with both the axes, x axis और y axis, then its slope equal to minus one. इस तरह की चीज़ें नोटबुक में अलग से लिखा करो हाईलाइट करके, ताकि कभी भी ये क्वेश्चन में लिखा आ जाए ना ये लैंग्वेज कि एक लाइन है जो दोनों इंटरसेप्ट के साथ इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है दोनों एक्सिस के साथ, तो उसका स्लोप क्या यूज कर लिया करो आप, माइनस वन। अब आप देखो इस क्वेश्चन में ये अगर कॉन्सेप्ट यूज करोगे तो क्वेश्चन आपका तुरंत सोल्व हो जाएगा। अब ये कहता है इसमें ये जो नॉर्मल लाइन है ना, अब की बात टेंजेंट नहीं बच्चों, नॉर्मल, नॉर्मल जो है वो दोनों एक्सिस के साथ इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है। तो ये जो स्लोप माइनस वन है बच्चों, ये किसका होगा, एक लाइन का ही तो होता है, और लाइन यहाँ पे क्या गिवन है क्वेश्चन में, नॉर्मल। तो क्वेश्चन के according normal makes equal intercepts, equal intercepts with the axis. तो जो भी लाइन इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है तो उसी लाइन का स्लोप होगा ना माइनस वन। तो ये किसका स्लोप होगा बोलो, स्लोप ऑफ नॉर्मल। और स्लोप ऑफ नॉर्मल अगर माइनस वन है तो मुझे बता सकते हो स्लोप ऑफ टेंजेंट कितना होगा बच्चों, स्लोप ऑफ टेंजेंट कितना होगा फिर वन। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट तो क्या होता है, d y by d x होता है, क्योंकि मेरे को कर्व की इक्वेशन गिवन है तो मैं d y by d x आसानी से निकाल सकता हूँ ना, तो इसलिए मैंने d y by d x की फॉर्म में ये लिख लिया। तो बता दो अब कर्व की इक्वेशन दे रखी है आपको कितनी, a y square equal to x cube. तो इससे सोल्व करो आप two a y d y by d x equal to three x square. तो d y by d x यहाँ से कितना आ गया बोलो, three x square upon two a y, ये कितना है आपका वन, ये हो गया ना। अच्छा अब मेरे पास क्या है, एक्स और वाई में एक रिलेशन तो आ गया, लेकिन मुझे तो किसकी वैल्यू निकालनी है, then किसकी वैल्यू निकालनी है, एब्सिसा। एब्सिसा निकालना है। एब्सिसा का मतलब क्या होता है बच्चों, वैल्यू ऑफ एक्स निकालनी है। आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, पॉइंट के एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू निकालनी है। तो लेकिन यहाँ पे तो क्या है, एक्स स्क्वायर है ना, तो या तो आप क्या करो, वाई की वैल्यू बच्चों, ये जो वाई है ना, इसकी वैल्यू को यहाँ से पुट कर सकते हो क्या, आप बताओ मेरे को। वाई की वैल्यू को अगर मैं पुट करना चाहूँ, चलो एक बार मैं इतना ही छोड़ देता हूँ, three x square equal to क्या आ गया अपना, टू ए वाई आ गया है ना। ये सेकंड इक्वेशन देके और मैंने इसको इतना छोड़ दिया। अब देखो मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो ये जो पॉइंट है बच्चों, जिस पॉइंट का ये एक्स कोऑर्डिनेट है जो इस रिलेशन को सेटिस्फाई करता है, ये पॉइंट कहाँ पे है, कर्व के ऊपर ही है। तो फिर कर्व की इक्वेशन को भी साथ साथ में लिख लो। देखो मैं आपको ये दोनों लिख के दिखा देता हूँ यहाँ पे। एक तो रिलेशन आया अपना three x square is equal to two a y, ये सेकंड इक्वेशन। एक कर्व की इक्वेशन आपको गिवन थी a y square equal to x cube, ये गिवन थी ना आपको कर्व की इक्वेशन। आप मुझे बताओ मेरा टारगेट क्या है, मेरे को किसको रिमूव करना है, टारगेट है एलिमिनेट करो y को। Y को क्यों एलिमिनेट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे वैल्यू किसकी निकालनी है, x की, तो y को एलिमिनेट करो। तो यहाँ से y square की जगह बच्चों यहाँ पे y की वैल्यू देखो a y square, यहाँ से y बता दो कितना आएगा आपका, y three x square by two a, तो यहाँ y की वैल्यू पुट कर दो three a square three x square by two a का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर और इक्वल टू क्या आ गया एक्स क्यूब। बस आ गया क्वेश्चन का आंसर ए स्क्वायर करो, नाइन एक्स की power four upon four a square आ गया ना ये फोर ए स्क्वायर, ठीक है। एक्स क्यूब, ये एक्स क्यूब से एक्स की चार पावर, एक तीन पावर कट जाएगी तो क्या बचेगा एक, ए कट गया तो नाइन बाई फोर ए और into x is equal to क्या बच गया बच्चों वन, तो एक्स कितना आ गया बताओ फोर ए बाई नाइन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई four a by nine, option number D आ गया। बस मेरे दिमाग में यही चल रहा था कि मुझे इस रिलेशन को और कर्व की इक्वेशन का यूज करके एक्स को एलिमिनेट करना है, तो मैंने क्या किया y की जगह ये वाली वैल्यू यहाँ से निकाल के पुट कर दी और अपनी x की वैल्यू आ जाएगी। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, if the tangent at any point on this curve makes equal intercept, देखो ध्यान से इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है कौन, टेंजेंट, तो बताओ उस पॉइंट के ऊपर dy by D x कैसा होगा। बच्चों क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या गिवन है बताओ, टेंजेंट, ये जो टेंजेंट है ना ये इक्वल इंटरसेप्ट बनाती है, टेंजेंट मेक्स इक्वल इंटरसेप्ट, इसका मतलब किसका स्लोप माइनस वन होगा बताओ, टेंजेंट का ही होगा। स्लोप ऑफ टेंजेंट किसके इक्वल होगा माइनस वन, और स्लोप ऑफ टेंजेंट बच्चों क्या होता है d y by d x, तो आपसे वैल्यू किसकी पूछी गई है देख लो, d y by d x पूछी गई है, आंसर कितना आएगा माइनस वन। ऐसा ही क्वेश्चन ये है, इस कर्व के ऊपर कहता है वो पॉइंट बताओ जहां पे tangent cuts intercept equal in length on the coordinate axis. फिर वही क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बताओ मेरे को स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होगा, माइनस वन होगा ना, स्लोप ऑफ टेंजेंट कितना होगा बच्चों माइनस वन, और स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होता है d y by d x, और d y by d x निकाल सकते हो क्या आप इस कर्व की इक्वेशन से, d y by d x बोलो क्या आएगा, माइनस ई की पावर माइनस एक्स आएगा, माइनस ई की power minus x equal to minus one, minus से माइनस कैंसिल कर दो, ये आ गया, और वन को ई की पावर जीरो लिख दो ताकि पावर को इक्वेट कर सकूँ, तो x की वैल्यू क्या आ गई बच्चों जीरो। अगर x zero आ गया तो मुझे तो क्या चाहिए पॉइंट, पॉइंट का मतलब x और y coordinate की वैल्यू चाहिए, तो x को जीरो पुट करो गिवन करो में, करो क्या था y equal to minus e की पावर x, x को जीरो पुट करो तो e की पावर जीरो क्या होता है बच्चों वन, तो फिर पॉइंट क्या आ गया बोलो, पॉइंट आ गया जीरो कॉमा वन, ये अपना आंसर आ गया zero comma one, option number A. ये आसान क्वेश्चन है, आपसे सिर्फ क्या पूछी गई है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल पूछी गई है, ये कर्व की इक्वेशन दे रखी है, तो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल का फॉर्मूला वही y minus y one equal to m into x minus x one. Point क्या है बताओ, पॉइंट की जो वैल्यू है ना वो आपको t की फॉर्म में गिवन है, x coordinate की वैल्यू क्या है बच्चों ए टी स्क्वायर, और y coordinate की वैल्यू क्या है टू ए टी। तो पॉइंट भी इधर रखा है क्योंकि ऑप्शन में देखो क्या है t की फॉर्म में है सारे के सारे ऑप्शन, तो फिर पॉइंट को मैं t की फॉर्म में यूज कर लूंगा। अब मुझे क्या चाहिए slope of normal, slope of normal के लिए पहले आप निकालो बच्चों d y by d x, यानी कि d y by d t upon d x by d t, तो ये क्या आएगा two a upon two a t, तो ये कितना आ गया वन बाई टी, तो ये तो one by t slope of tangent हुआ ना, ये तो बच्चों क्या हुआ स्लोप ऑफ टेंजेंट हो गया। मुझे तो क्या चाहिए? स्लोप ऑफ नॉर्मल। क्यों? मेरे को इक्वेशन किसकी निकालनी है? नॉर्मल की। जिस लाइन की इक्वेशन निकालनी है उसी लाइन का तो स्लोप आपको चाहिए। तो कितना हो जाएगा बोलो? माइनस टी। ये रहा स्लोप और ये रहा पॉइंट, दोनों को यूज करके इक्वेशन निकाल दो। किसकी इक्वेशन आएगी? नॉर्मल की। Equation of normal is y minus y one, y one क्या है? Two a t, m into x minus x one. इसको सिंप्लीफाई करो बस, देखो minus t x plus a t cube, और ये क्या आ गया? Y minus two a t. X और वाई की टर्म को एक तरफ कर लो, y plus t x equal to a t cube plus two a t, या फिर सारे को एक तरफ कर दो। देखो ये क्या है, y is equal to, option number मेरे को कौन सा दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शन नंबर बी है। देखो y plus में टी एक्स और इन दोनों टर्म को इसने इधर शिफ्ट कर रखा है। ये क्या आ गई बच्चों, इस कर्व के ऊपर नॉर्मल की इक्वेशन आ गई। आपको कॉन्सेप्ट के ऊपर रहना है। नॉर्मल की इक्वेशन सिर्फ क्या है, लाइन की इक्वेशन के फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करनी है स्लोप की और पॉइंट की। अब सेम ये क्वेश्चन है, आपको बच्चों क्या निकालनी है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकालनी है। अब की बार तो क्वेश्चन बिल्कुल ही आसान कर दिया, क्योंकि पॉइंट भी इसने खुद ने दे ही दिया तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। पॉइंट दे दिया आपने को क्या निकालना है, सिर्फ d y by d x निकालना, निकाल लेते हैं। एक्स की power two by three plus y की power two by three is equal to a की पावर टू बाई थ्री। तो निकालो d y by d x निकालो, पावर आके पावर में से एक कम करोगे ना, फिर पावर आगे लेके आगे पावर में से एक कम करो और वाई का derivative d y by d x, और ये तो कांस्टेंट है तो d y by d x की वैल्यू बताओ, टू बाई थ्री तो कैंसिल कर दे, तो d y by d x कितना आएगा बच्चों, पहले तो ये उधर जाके नेगेटिव होएगा और फिर ये y की power minus one by three नीचे चली जाएगी। अब आप बताओ, मेरे को पावर पॉजिटिव करना है, थोड़ा अजीब लग रहा है ये आंसर। इस y की पावर को ऊपर ले जाओ और x की पावर को नीचे शिफ्ट कर दो, मतलब ये कुल मिला के क्या आ गया, माइनस वाई बाई एक्स का क्यूब रूट आ गया है ना। ये क्या है, d y by d x. But मुझे क्या चाहिए, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, तो ये तो स्लोप ऑफ टेंजेंट है, ये तो बच्चों क्या है, स्लोप ऑफ टेंजेंट है, तो स्लोप ऑफ टेंजेंट है तो बच्चों स्लोप ऑफ नॉर्मल बताओगे, स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या होगा, स्लोप ऑफ नॉर्मल इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल यहीं से निकाल देता हूँ मैं, ठीक है। माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस, और ये x की पावर वन बाय थ्री ऊपर चली जाएगी और y की पावर वन बाय थ्री नीचे आ जाएगी, तो मतलब कि x by y की पावर वन बाय थ्री, ये तो क्या आ गया, स्लोप आ गया, स्लोप आ गया तो इक्वेशन तो निकली जाएगी। Equation of normal is, formula क्या होता है वही y minus y one equal to m into x minus x one. Y one point का y coordinate क्या है, जीरो, एम, एम देखो वो रहा x की power one by three upon y की पावर वन बाय थ्री और x minus x one, cross multiply करो। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे Y की पावर कितना आ गया, कहीं से कोई मिस्टेक हुई है तो ये एक बार चेक कर लेते हैं हम। माइनस एक्स की power minus one by three और नीचे आएगा वाई की power minus one by three. ये ठीक है, हमने इसको पॉजिटिव पावर करके लिख दिया। ये आ गया, ये आ गया अपना स्लोप ऑफ टेंजेंट। अच्छा ये पॉइंट, पॉइंट पे तो दे रखा है ना, पॉइंट पे निकालेंगे हम, पॉइंट पुट करना हम भूल गए। ए कॉमा जीरो पुट करो इसमें, एक्स की वैल्यू बच्चों ए और वाई को जीरो पुट करोगे, ध्यान से देखो वाई को जीरो पुट करोगे तो ये तो क्या आ गया, नॉट डिफाइंड आ गया ना, कोई बात नहीं, इसकी वैल्यू क्या रख दो, नॉट डिफाइंड। अब आपको मैंने बता रखा है ना क्लास में कि अगर ये नॉट डिफाइंड आ जाए स्लोप तो फिर इसको नीचे शिफ्ट किया करो आप, है ना, ऐसे। अब ये पूरी एक्सप्रेशन नॉट डिफाइंड कब होगी, जब डिनोमिनेटर क्या होगा, जीरो, तो यानी कि एक्स की वैल्यू क्या आ गई, ए, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, ए आ जाएगी। ये आसान क्वेश्चन है। इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकालनी है, ये कर्व दे रखी है, ये पॉइंट दे रखा है, तो ये तो उससे भी आसान क्वेश्चन हो गया, क्योंकि उसमें कर्व की इक्वेशन थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी थी, इसमें कर्व की इक्वेशन क्या है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो D Y by D X निकाल दो आप, e raise to power x, ये तो किसका स्लोप है बच्चों, टेंजेंट का स्लोप है, ये है स्लोप ऑफ टेंजेंट। एक्स की वैल्यू को क्या पुट कर दो आप, एक्स की वैल्यू को जीरो पुट करो, क्या आ गया, वन आ गया। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट अगर वन है तो स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या आ गया, minus one. Slope of normal आ गया तो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लिख दो, equation of normal is y minus y one equal to m into x minus x one, y minus one equal to minus x, x plus y equal to क्या आ गया, वन, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। ऐसे ही ये क्वेश्चन है बच्चों, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकालनी है, ये कर्व की इक्वेशन दे रखी है, ये आपको क्या दे रखा है, पॉइंट दे रखा है, तो पॉइंट दे रखा है तो एक्स कोऑर्डिनेट तो दे रखा है, वाई निकाल ले, एक्स की वैल्यू को कितना पुट कर दो, टू, तो बच्चों ये कितना आ गया, एट और माइनस एट प्लस फोर यानी कि फोर आ गया। तो कहने का मतलब पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो वो आ गया टू कोमा फोर। अब मुझे क्या चाहिए, बस स्लोप चाहिए, किसका, नॉर्मल का, और स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है, D Y by D X, निकाल लो एक बार, थ्री एक्स स्क्वेयर माइनस के four x at point two comma four, x को क्या पुट करो बच्चों, टू पुट करो, ये फोर आ गया। लेकिन ये फोर किसका स्लोप है बताओ, ये स्लोप है किसका, टेंजेंट का, लेकिन मुझे क्वेश्चन में इक्वेशन पूछी गई किसकी, नॉर्मल की, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल ही निकालना पड़ेगा अपने को। जिस लाइन की इक्वेशन पूछी गई ना उसी लाइन का स्लोप आपको चाहिए। ये आ गया स्लोप ऑफ नॉर्मल, स्लोप भी आ गया, पॉइंट क्वेश्चन में गिवन ही था, तो अब तो बस क्या कर लो आप, इक्वेशन लिख दो नॉर्मल की। इक्वेशन ऑफ नॉर्मल क्या होती है, y minus y one equal to m into x minus x one, इसको सिंप्लीफाई कर लो, आंसर आ जाएगा।